Hello dear students, I welcome you all on AEC Plus digital platform of advanced engineering classes. आप सभी का स्वागत है शोर सीरीज के अंदर, जहां पर हम SSC je mains 2023 की प्रिपरेशन कर रहे हैं और यहां पर हम सब्जेक्ट वाइज आपका रिवीजन कराते चलेंगे और क्वेश्चंस जो हैं वो हाई लेवल तक, यानी गेट एंड आईएएस लेवल के क्वेश्चंस हम यहाँ पे आपको सब्जेक्ट वाइज प्रिपेयर कराते जा रहे हैं। तो fluid mechanics का ये हमारा सेकंड सेशन है, पहला सेशन हो चुका है और अब आज का जो हमारे पास पोर्शन है उसमें हम काइनेमेटिक्स पर फोकस करेंगे। अगर आप लोग प्रिपेयर करना चाहते हैं हमारे शेड्यूल के अकॉर्डिंग तो AEC Plus application पे कोर्स अवेलेबल है, प्रैक्टिस प्लस रिवीजन बैच, जिसके अंदर आपको 200 प्लस आवर्स का रिकॉर्डेड कंटेंट मिलेगा जिससे आप सब्जेक्ट को रिवाइज कर सकते हैं। साथ में आपको 3000 प्लस नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस सेशंस क्लासेस मिलेंगी। साथ में 100 प्लस टेस्ट की टेस्ट सीरीज अवेलेबल है इसी कोर्स के अंदर, जिसमें से 20 फुल लेंथ एंड 80 सब्जेक्टिव टेस्ट होंगे। एंड नेक्स्ट सभी सब्जेक्ट्स के आपको सभी क्लासेस की डाउनलोडेबल Pdf मिलेगी, जिससे आप डाउनलोड करके बाद में एग्जाम टाइम पर आप अपना उनसे इफेक्टिव रिवीजन भी कर सकते हैं। सो, आज का जो हमारा सेशन है वो fluid mechanics पर है। जो टॉपिक है वो है फ्लूइड स्टैटिक्स एंड काइनेमेटिक्स और लेक्चर नंबर 2 सेकंड सेशन है ये fluid mechanics पे। सबसे पहला क्वेश्चन है, an oil of specific gravity 0.9 contained in a vessel at the point the height of the oil is 40 meter and for the density of water 1000 kg per cubic meter, the corresponding height of water at the point will be, corresponding height क्या होगी? तो देखो प्रेशर दोनों केस में सेम होगा। हमें ऑयल के लिए हाइट दे रखी है तो ये हो जाएगा rho oil into g into height of oil is equal to rho water into g into height of water. हमें ऑयल की हाइट दे रखी है, ऑयल की डेंसिटी भी दे रखी है, तो ऑयल की स्पेसिफिक ग्रेविटी, अब अगर हम यहाँ पे density of oil upon density of water कर लें, जी से जी कैंसिल हो जाएगा और ये हो जाएगा 40 मीटर हाइट ऑफ ऑयल। तो हमें क्या निकालना है, हाइट ऑफ वाटर। ऑयल की density upon density of water का जो रेशियो है उसे स्पेसिफिक ग्रेविटी बोलते हैं, वो 0.9 दे रखा है, इनटू ये हो जाएगा हमारे पास 40 equal to height of water. तो ये आ जाएगा यहाँ पर thirty six, thirty six, thirty six metre will be the height of water. तो 36 मीटर ऑप्शन में है, यानी C answer will be the correct answer. Next is a 10 metre high rocket containing liquid fuel of specific gravity 1.2 lift off at an acceleration of 5g। हमारे पास एक रॉकेट है और जिसमें जो रॉकेट है 10 metre high rocket containing liquid fuel of specific gravity 1.2, मतलब इसमें यहां पर एक लिक्विड फिल है और उस लिक्विड की जो स्पेसिफिक ग्रेविटी है वो है 1.2, और ये ऊपर की तरफ लिफ्ट हुआ तो इसका अपवर्ड एक्सेलरेशन जो है वो 5g है। क्वेश्चन में पूछा हुआ है the pressure on the bottom plate of the rocket at lift off. तो ये हम जो कॉन्सेप्ट है ये कौन सा है आपका, रिलेटिव इक्विलिब्रियम वाला कॉन्सेप्ट है, मतलब मोशन ऑफ स्टेटिक फ्लूइड। तो फ्लूइड यहाँ पे स्टेटिक कंडीशन में है रॉकेट के अंदर, बट रॉकेट का मोशन हो रहा है। तो ऐसी कंडीशन में जो हमारे पास फॉर्मूला होता है किसका, फोर्स का, तो जो हमारे पास नेट फोर्स आएगा वो कितना आएगा, रो इंटू अपवर्ड डायरेक्शन में ए प्लस जी करते हैं, rho A plus G into height, जो भी ये हाइट है rho A plus G into height, ये हमारे पास क्या हो जाएगा, फोर्स हो जाएगा। और हमें निकालना है यहां पर प्रेशर, ठीक है। तो rho A plus G into height ये हमारे पास हो जाएगा फोर्स, और एरिया हम इसका मान लेते हैं कैपिटल ए। एरिया कितना मान लेते हैं, कैपिटल ए। तो यहां पर डेंसिटी जो है वो 1.2 है उस लिक्विड की जो उस कंटेनर के अंदर है, तो उसको हम 1200 कर सकते हैं। और एक्सेलरेशन है 5g प्लस जी, तो वो बन जाएगा 6 इंटू जी। हाइट हमारे पास 10 मीटर है और एरिया अभी हम ए मान लेते हैं। इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये हमारे पास आंसर आएगा 6g, तो 6 into nine point eight one into ten और इंटू में 1200, तो ये आ गया 706320। अब किस यूनिट में बताना है हमें, यहां पर केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर के अंदर बताना है। तो ये आ जाएगा 706320 इंटू एरिया, ये हमारे पास आ गया न्यूटन के अंदर, ठीक। तो यहां पर जो प्रेशर है, जब हमारे पास फोर्स आ गया तो अगर हमें प्रेशर निकालना है इसमें, तो प्रेशर बराबर कितना होगा, फोर्स के अपॉन में एरिया का हम डिवाइड कर देंगे, तो वो हो जाएगा हमारे पास 706320 न्यूटन, क्योंकि एरिया का हमने डिवाइड कर दिया। अब ये न्यूटन में आया है, हमें किसमें कन्वर्ट करना है, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, क्योंकि सब कुछ हमने एसआई यूनिट लिया था। हमें किसमें चाहिए, केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर में। तो इसमें हम यहां पर 706320 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर है और 10 हम ये बोल सकते हैं कि एक न्यूटन पर मीटर स्क्वायर 10 की पावर 6 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर के बराबर होता है। ठीक है, तो इसमें 10 की पावर 6 का डिवाइड कर देते हैं तो ये आ जाएगा 0.706 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। और ये कन्वर्जन भी आप ध्यान रखना कि एक न्यूटन पर एम एम स्क्वायर जो होता है वो 10 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर के बराबर होता है। ठीक है, तो हम 10 का और मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा लगभग 7.063 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। अब 7.06 ऑप्शन में है, नियर अबाउट 7.2 वाला ऑप्शन में है बी आंसर, तो B will be the correct answer. ठीक है, इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं कि पहले हम फोर्स निकाल लें। फोर्स क्या होगा, mass into acceleration plus G, और यहां पर मास को हम क्या रखेंगे, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, तो वो हो जाएगा rho V A plus G into area. ठीक है, और एरिया का जब डिवाइड करेंगे वॉल्यूम में तो हाइट बचेगी, तो rho H A plus G. तो आप सिंपल सा ध्यान रखना, जब भी आपसे ऐसे केस में प्रेशर पूछें और अपवर्ड एक्सिलरेशन है तो आपका आंसर होगा rho A plus G into H. Directly आप ऐसे कर सकते हैं। और अगर डाउनवर्ड प्रेशर हो तो यहां पर आ जाएगा rho A minus G into H. ठीक है, जब नीचे की तरफ जाएगा तो नेगेटिव आएगा और ऊपर आएगा तो पॉजिटिव। ट्रिक क्या होगी याद रखने की? ट्रिक ये रखना है याद कि जब नीचे की बात होगी, जब डाउनवर्ड जाएगा तो नीचे के एंड से आपको नेगेटिव साइन याद रखना है। ठीक है, तो इससे आप डायरेक्टली प्रेशर निकाल सकते हैं ऐसे केस में। अपवर्ड एक्सीलरेशन हो तो rho H A plus G और डाउनवर्ड हो तो rho A minus G into H. आगे बढ़ेंगे। A right circular cylinder open at the top is full of water. It is rotated about the vertical axis at such a speed that half the liquid spill outs. The pressure at the center of the bottom would be कितना होगा? जैसे हमारे पास मान लीजिए एक सिलेंडर है और ये जो सिलेंडर है ये पूरा लिक्विड से फिल है। ठीक है, इसमें पूरा लिक्विड फिल है up to the top, is full of water. अब क्वेश्चन में क्या बोला है कि इसका जो वर्टिकल एक्सिस है उसके अबाउट इसको हमने angular velocity radian per second से रोटेट किया। तो ऐसे केस में क्या हुआ कि इतना रोटेट करा कि हाफ दी लिक्विड जितना पहले था उसका आधा बाहर चला गया। मतलब कंडीशन क्या बचेगी, कि हमारे पास आधा जब लिक्विड चला गया तो जो रिमेनिंग हमारे पास फ्लूइड है, रिमेनिंग वो कितना बचा है, सिलेंडर जितना था उसका हाफ बचा है। और स्पिल कितना हुआ है, वॉल्यूम स्पिल कितना हुआ है, जितना सिलेंडर का वॉल्यूम था उसका आधा बाहर गया है। अब ये आपको एक बात इसमें पता रखनी है मेन, कि जो पैराबोलाइड होता है, मतलब जब भी ऐसा रोटेशन होता है तो फ्लूइड अपनी जो सरफेस है वो इस प्रकार से बनाता है, ठीक है। जब वो रोटेट करता है, इतना फ्लूइड जब बाहर जाएगा तो जो वॉल्यूम ऑफ पैराबोलाइड होता है वो जहां तक क्या सिलेंडर में, जहां वो जीरो आ रहा है, जहां तक का वो सिलेंडर की हाइट है, उतने का हमेशा हाफ होगा। मतलब इतनी, ये जैसे मान लो हमारे पास स्मॉल एच हाइट है, तो ये जो शेडेड पैराबोलाइड शेप है, ये इतना जो सिलेंडर का वॉल्यूम है pi r square h, pi r s, pi r square into small h, उसका हाफ होता है। मतलब अगर पूरे सिलेंडर का हाफ बाहर चला गया और सिलेंडर का हाफ जो होता है वो वॉल्यूम ऑफ पैराबोलाइड होता है, इसका मतलब कि जो पैराबोलाइड का वॉल्यूम है वो बाहर चला गया, मतलब रोटेशन के बाद जो लिक्विड है उसकी जो फ्री सरफेस होगी वो ऐसे बचेगी, मतलब सिर्फ इतना ही लिक्विड यहां पर शेष यानी रिमेनिंग बचा है, इतना पैराबोलाइड का जो शेप है वो बाहर चला गया है और पूरे सिलेंडर का ही आधा है, मतलब पूरा आपका पैराबोलाइड जो बनेगा उसका जो ओरिजिन आएगा, जो बेस बनेगा यहां पर, वो उसकी हाइट जीरो रहेगी। अब क्वेश्चन में क्या पूछा है, pressure at the centre of the bottom would be, तो बॉटम यानी कि यहां पर, और वो भी सेंटर मतलब यहां पर, तो बी पॉइंट पर अगर प्रेशर पूछेंगे तो आंसर कितना हो जाएगा, जीरो, क्योंकि आपका वहां पर कुछ भी हाइट नहीं है फ्लूइड की। तो इस केस में जो हमारे पास आंसर होगा वो क्या होगा, जीरो आंसर होगा। तो इसमें सिर्फ मेन कॉन्सेप्ट क्या ध्यान रखना है हमारे पास कि जो पैराबोलाइड का वॉल्यूम होता है तो जितने सिलेंडर में वो बन रहा है उसका हाफ होता है, तो अगर पूरे सिलेंडर का हाफ बाहर गया मतलब पूरा पैराबोलाइड चला गया, तो यहां पे कुछ भी हाइट नहीं होगी, इसलिए प्रेशर जीरो हो गया। इसमें कई बार हाइट भी पूछते हैं पैराबोलाइड की, तो उसका जो फॉर्मूला होगा पैराबोलाइड की हाफ का, जितना पैराबोलाइड बनता है वो होता है omega square r square upon two g. तो कभी आपको एंगुलर वेलोसिटी और रेडियस दिया जाए तो आपसे हाइट पूछें कि पैरा अगर कुछ ओमेगा है और कितना हाइट होगी तो आप इससे निकाल सकते हैं, और कितना स्पिल हुआ तो जितनी ये हाइट आएगी इससे इतना पाई आर स्क्वायर इंटू ये वाली हाइट उसका हाफ, उतना आपका वॉल्यूम स्पिल आउट होगा। और रिमेनिंग पूछा हो तो पहले इनिशियल जो वॉल्यूम था उसमें से आप इतना वाला माइनस कर देना जो पैराबोलाइड का वॉल्यूम आएगा, तो आपका रिमेनिंग फ्लूइड आ जाएगा।
अगला है the velocity of water at the outer edge of 60 centimetre diameter whirlpool where the water level is horizontal is 2.5 meter per second. The velocity of water at a level where the diameter of the whirlpool is 15 centimeter. आपको वेलोसिटी बताना है जहां पे डायमीटर 15 है। तो देखिए वर्लपूल वाला जो केस है ये हमारे पास है फ्री वोर्टेक्स का केस है। ये किसका केस है? ये फ्री वोर्टेक्स वाला केस है। तो इसमें फ्री वोर्टेक्स के अंदर वेलोसिटी और रेडियस आपस में इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो हम ये बोल सकते हैं कि v बराबर constant of proportionality c by r। अब हमें क्या बोल रखा है कि एक जगह हमें रेडियस दे रखी है, ठीक है, आउटर एज पर जो डायामीटर है वो 60 सेंटीमीटर है, जहां की जो वेलोसिटी है वो 2.5 है, ठीक है। तो water level at the velocity of water with diameter of whirlpool is 15 centimetre. तो हमें 60 सेंटीमीटर डायमीटर है, मतलब रेडियस कितनी हो जाएगी 30 सेंटीमीटर, पर वेलोसिटी कितनी है 2.5। और हमें कहां का पूछा है, जब डायमीटर 15 हो, मतलब रेडियस कितना होगा 7.5 सेंटीमीटर। तो 7.5 सेंटीमीटर की वेलोसिटी हमें पता करनी है। तो हम इसमें बोल सकते हैं v1 upon v2 या v2 upon v2 upon v1 बराबर R1 upon R2, क्योंकि इनवर्स रिलेशन है। दूसरे पॉइंट की वेलोसिटी पूछी है, तो पहले पॉइंट की जो वेलोसिटी है वो कितनी है 2.5, और इनटू अब रेडियस हम रखेंगे पहले पॉइंट का, तो पहले पॉइंट का जो रेडियस है वो है 30 सेंटीमीटर और दूसरे पॉइंट का जो है वो है 7.5 सेंटीमीटर, ठीक। अब यहां पर इसमें अगर हम इसको डिवाइड करेंगे तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा 4 टाइम्स, जो कि 7.5 2 टाइम्स 15 होता है, और फिर वहां पर एक और 2 है, ऑलरेडी डबल है 15 का भी, तो 4 हो जाएगा, और 2.5 इंटू 4 हो जाता है हमारे पास 10 मीटर पर सेकेंड। जैसे जैसे रेडियस कम होती है वेलोसिटी बढ़ती है, तो पहले जब दूर था तब वेलोसिटी ढाई थी, अब वेलोसिटी बढ़ेगी, तो इसलिए सही आंसर क्या होगा यहाँ पे 10 मीटर पर सेकेंड, ठीक। और अगर यहीं पर ये जो वर्लपूल है ये फ्री वोर्टेक्स का है, तो फ्री वोर्टेक्स के अंदर यही इक्वेशन चलती है। वहीं पर अगर ऐसे ही सेम क्वेश्चन फोर्स्ड वोर्टेक्स से आता है तो फोर्स्ड वोर्टेक्स के अंदर आपको इक्वेशन ध्यान रखनी है, V directly proportional to R है, मतलब V is equal to C R होगा, मतलब V2 upon V1 is equal to R2 upon R1 बनेगा। और यहां पर क्या था, V2 upon V1 बराबर R1 upon R2, बस इतना सा चेंज आएगा।
तो फ्री वोर्टेक्स में वेलोसिटी और रेडियस इनवर्सली प्रोपोर्शनल है और फोर्स के अंदर डायरेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, symmetrical right circular cone of wood floats in a fresh water with axis vertical, the apex down most. एक सिमेट्रिकल राइट सर्कुलर कोन है, कोन है मतलब सॉलिड फिगर है और एपेक्स नीचे की तरफ है। एक्सियल हाइट जो है कोन की वो हम इसको एच मान लेते हैं, ठीक है। एक्सियल हाइट जो है इसको, ये एच कुछ और दिया रखा है तो इसको हम एल मान लेते हैं। तो इसकी जो हाइट है वो हमारे पास एच है, कोन की height. The submerged portion has a height H measured upward from the apex. मतलब अगर यहां पर फ्री सरफेस है, ऐसे डूबा हुआ है, तो इसका जो ये सबमर्जेंस हाइट है ये एच है, ठीक है। क्वेश्चन में क्या बोला है, इसका height of centre of buoyancy क्या होगा। तो देखिए सेंटर ऑफ बायंसी जितना सबमर्ज्ड पोर्शन होता है उसका सेंट्रोइड पर होता है, ठीक है। तो सेंटर ऑफ बायंसी जो होता है वो कहां होगा, वो होगा आपका centre of gravity CG, centroid of submerged portion. जितना डूबा हुआ पोर्शन है उसका सीजी पे होगा। तो अब ऐसे केस में अगर सीजी हम देखें तो वो कितने पे आएगी, तो आपका जो ट्रायंगल होता है उसमें वन थर्ड होता है यहां से, पर अगर हम कोन की बात करें तो कोन में वही चीज वन फोर्थ होती है, मतलब ये एच बाय फोर हो गया। तो एपेक्स से वैल्यू कितनी होगी, थ्री एच बाय फोर। अब क्वेश्चन में कहां से पूछा है वो देखो, the height of centre of buoyancy from apex, मतलब बेस से। तो बेस से कितना हो गया centre of buoyancy, three H by four पे, यानी D answer will be the correct. अगर यही सिर्फ ट्रायंगल होता, ट्रायंगल तो टू डी बॉडी है, पर मान लो कोई ट्रायंगुलर सरफेस है और उसमें पूछते हैं, तो फिर ऐसे केस में हमारे पास जो आंसर होता वो होता <clears throat> H by two H by three, क्योंकि ये एच बाय थ्री होता। <coughs> अगला, a body is floating as shown in the given figure. The center of buoyancy, center of gravity and metacenter are labeled respectively as BGM. The bodies. Metacenter fluid, uh, floating body के लिए defined है। अब हमें ये पता है कि जो आपके पास बॉडी होती है वो दो प्रकार की होती है। एक कंडीशन होती है फ्लोटिंग बॉडी की और एक कंडीशन होती है हमारे पास सबमर्ज्ड बॉडी की। और सबमर्ज्ड बॉडी में हम क्या जानते हैं, भगत सिंह ट्रिक बताई थी, मतलब बी ऊपर है जी नीचे है तो वो स्टेबल है रोटेशनली, बीजी कॉन्साइड है तो वो न्यूट्रल इक्विलिब्रियम है, और जी ऊपर बी नीचे तो वो अनस्टेबल इक्विलिब्रियम है रोटेशनली, क्योंकि वो रोटेट करेंगे। ऐसी फ्लोटिंग बॉडी के ऊपर एम ऊपर है जी नीचे तो वो रोटेशनली स्टेबल है, वहीं पर एम जी कॉन्साइड है तो वो आपका न्यूट्रल इक्विलिब्रियम है फ्लोटिंग बॉडी का, और जी ऊपर है एम नीचे है तो वो अनस्टेबल है बट रोटेशनली।
रोटेट करेगा। तो यहाँ पे जी ऊपर है, तो जी से क्या लगता है बच्चों, जी से लगता है हमारे पास यहाँ पर डाउनवर्ड डायरेक्शन में वेट, और मेटा सेंटर से क्या पास होगा, बायंसी का फोर्स, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम देखें और ये हमें दो पॉइंट दिख रहे हैं और इससे टू इक्वल एंड अपोजिट फोर्स लग रहे हैं, तो ऑब्वियस सी बात है कपल ऐसा आएगा, इस डायरेक्शन में कपल आएगा। ये कौन सा कपल है, ये डिस्टर्बिंग कपल है, आ, मतलब इसको हम बोल सकते हैं ये हमारा रिस्टोरिंग कपल है, ये रिस्टोरिंग, ये बचाने वाला कपल है, रिस्टोरिंग। और ऊपर जो लग रहा है ये कौन सा, ये डिस्टर्बिंग कपल है, डिस्टर्बिंग मोमेंट है। तो डिस्टर्बिंग कपल मतलब जो डिस्टर्बेंस आते हैं वाटर में, वेव्स वाले डिस्टर्बेंस, तो वो भी उधर है, रिस्टोरिंग भी उधर है, तो बॉडी अनस्टेबल इक्विलिब्रियम में रहेगी। और कौन सा है अनस्टेबल, रोटेशनली अनस्टेबल। वर्टिकली स्टेबल है या अनस्टेबल, वो किस कंडीशन में होती है, जब आपका बाइंड फोर्स और जो ग्रेविटी है वो दोनों सेम होगा या नहीं होगा। तो ये ध्यान रखना, फ्लोटिंग बॉडी जो होती है उसमें हमेशा वेट बाइंड फोर्स के बराबर होता है। सबमर्ज्ड बॉडी में ऐसा नहीं, सबमर्ज्ड बॉडी के अंदर वेट ज्यादा होता है, बाइंड फोर्स कम होता है। तो सबमर्ज्ड बॉडी कभी भी आपकी वर्टिकली स्टेबल नहीं होगी, वो वर्टिकली अनस्टेबल होगी। और वहीं पर फ्लोटिंग बॉडी, फ्लोटिंग मतलब रुकी हुई है, रुकी हुई है मतलब दोनों फोर्स बैलेंस हैं, मतलब वो हमेशा वर्टिकली स्टेबल होगी, ठीक है। तो एम जी और बी के मूवमेंट के अकॉर्डिंग हम रोटेशनल इक्विलिब्रियम बताते हैं, ना कि वर्टिकल इक्विलिब्रियम। तो वर्टिकली तो स्टेबल होगी बट रोटेशनली अनस्टेबल है। Next is a solid cylinder of length L and diameter D and specific gravity 0.6 floats in a neutral equilibrium in water with its axis vertical. एक हमारे पास सिलेंडर है और इसके एक्सिस वर्टिकल है और इसका डायामीटर हमारे पास है D और इसकी जो लेंथ है वो है L। अब क्या बोल रहा है, floats in a neutral equilibrium, specific gravity 0.6 है, स्पेसिफिक ग्रेविटी 1 होती तो एकदम फ्री सरफेस से कॉन्साइड करता, 0.6 है मतलब कहीं यहां पर इसमें फ्री सरफेस है, इतना ये डूबा हुआ है, ठीक है। और जो सबमर्जेंस की हाइट है इसको हम h मान लेते हैं। अब इसमें न्यूट्रल इक्विलिब्रियम क्या है, जीरो है, न्यूट्रल इक्विलिब्रियम है। न्यू, जब न्यूट्रल इक्विलिब्रियम होता है तो इसमें आपको ध्यान रखना है कि जो हमारे पास मेटासेंट्रिक हाइट होती है, ठीक है, एम जी, उसकी वैल्यू होती है जीरो, जिसका फॉर्मूला होता है एम जी का बी एम माइनस बी जी।
BM minus BG. और बीएम जो होता है उसका फॉर्मूला होता है आई मिनिमम के अपॉन में volume displaced by the fluid और बराबर आ जाएगा इक्वल टू बीजी कर देंगे। बीजी क्या है? सेंटर ऑफ बायंसी और सेंटर ऑफ ग्रेविटी के बीच की डिस्टेंस। तो इसमें हमारा सेंटर ऑफ ग्रेविटी यहां कहीं होगा और सेंटर ऑफ बायंसी यहां कहीं होगा। चूंकि ये एक सिलेंडर है तो जो सेंटर ऑफ बायंसी है उसकी जो डिस्टेंस होगी वो हमारे पास होगी एच बाई टू, और जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है उसकी डिस्टेंस हमारे पास होगी एल बाई टू। ठीक है, आई मिनिमम अपॉन क्या है? Volume displaced. आई मिनिमम का फॉर्मूला क्या होगा? आई मिनिमम होता है it is a minimum moment of inertia of, of that particular lamina of the cylinder which is cut by free surface. तो फ्री सरफेस ने यहां पर जो कट किया, इमेजिन करना, फ्री सरफेस ने यहां पे जो कट किया है वो ऐसा कुछ कट किया होगा। तो इस सरफेस का सर्क्यूलर है तो उसका जो आई मिनिमम होगा वो होगा डायमीटर के फॉर्म में पाई डी की power four upon sixty four, circle वाला इनर्शिया। ठीक है, वॉल्यूम डिस्प्लेस कितना होगा? जितना आपका बॉडी सबमर्ज्ड पोर्शन है, डूबा हुआ इमर्स्ड पोर्शन, और इमर्स्ड पोर्शन का जो वॉल्यूम है वो कितना होगा यहां पर? Pi by four D square, ये तो हो गया एरिया और इंटू हो गई हाइट, इतना वो डूबा हुआ है। इसको जब यहां पर हम रखेंगे तो ये हमारे पास कंडीशन बन जाएगी पाई बाय सिक्सटी फोर डी की पावर फोर और अपॉन में यहां पर कंडीशन बन जाएगी pi by four D square into में एच बराबर बीजी। तो बीजी क्या होगा? एल बाई टू में से एच बाई टू को माइनस करना, मतलब L minus H by two, ये हमारे पास वैल्यू आ गई। अब यहाँ पे एक अननोन है, ठीक है, एल और एल, अभी हमें क्या निकालना है, यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा है, एल और डी का रेशियो निकालना है। तो इसमें एच अननोन आ रहा है, एच की वैल्यू निकालें। एच की वैल्यू कैसे निकालेंगे? तो हम जानते हैं फ्लोटिंग बॉडी, एक और कंडीशन लेनी पड़ेगी। तो फ्लोटिंग बॉडी में वेट और बाइंड फोर्स दोनों बराबर होता है। अब वेट ऑफ द बॉडी का फॉर्मूला क्या होगा? Density of body into G into volume of body. Volume of body का फॉर्मूला क्या होगा? Pi by four D square into L. और वहीं पर बाइंड फोर्स का फॉर्मूला क्या होगा? Density of the fluid, density of the fluid into G into volume of fluid displaced या इमर्स पोर्शन, तो वो कितना होगा? Pi by four D square into H. ये हमारे पास ये वैल्यू होगी। इसमें अगर हम देखें तो pi by four D square से pi by four D square cancel, G से जी कैंसिल हो जाएगा। अब डेंसिटी ऑफ बॉडी में डेंसिटी ऑफ फ्लूइड आ जाएगा डिवाइड में, और स्पेसिफिक ग्रेविटी दे रखी बॉडी की पॉइंट सिक्स, बॉडी की स्पेसिफिक ग्रेविटी का फॉर्मूला होगा density of body upon density of fluid, मतलब ये वाला हमारे पास कितना हो गया जीरो पॉइंट सिक्स इंटू एल और बराबर कितना आ गया ये एच। तो एच की वैल्यू है पॉइंट सिक्स एल, यहां पे इसको रख सकते हैं हम, जहां जहां एच है वहां पॉइंट सिक्स एल रख दें। इसको सिंप्लीफाई करेंगे, यहां से अगर देखेंगे तो पाई से पाई कैंसिल है, फोर से ये सिक्सटीन, डी स्क्वायर से डी की पावर टू टाइम्स, तो यहां पर हमारे पास बचा क्या, डी स्क्वायर के अपॉन में सिक्सटीन एच, डी स्क्वायर के अपॉन में सिक्सटीन एच, एच की वैल्यू कितनी है पॉइंट सिक्स एल, और बराबर यहां पर वैल्यू कितना हो गया L minus point six L, L minus point six L by two. इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास डी स्क्वायर और इज इक्वल टू ये आ जाएगा point four L, point four L into point six, तो यहां पे पॉइंट सिक्स का भी मल्टीप्लाई होगा, पॉइंट फोर भी होगा और साथ में सिक्सटीन का भी मल्टीप्लाई होगा, और एल और एल, एल स्क्वायर बन जाएगा, अपॉन में ये आ जाएगा टू, तो हमारे पास हो जाएगा D square, L by D का रेशियो पूछा है हमसे, है ना, एल बाई डी, तो हम यहाँ पे निकाल लेंगे टू के अपॉन में पॉइंट सिक्स इंटू पॉइंट फोर, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर, तो zero point two four into sixteen, और यहां पर आ जाएगा एल बाई डी का होल स्क्वायर। इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो कितना आ जाएगा, two divided by point two four into sixteen, ये आ जाएगा this under root answer point seven two. तो एल बाई डी की जो वैल्यू है वो आ जाएगी जीरो पॉइंट सेवन टू, ठीक है, डेसिमल में हमने निकाले। अब हम ऑप्शन देखते हैं, तो ऑप्शन है root three by two, root three होता है वन पॉइंट सेवन थ्री का आधा, वन पॉइंट सेवन थ्री का आधा, हमें पॉइंट सेवन टू के आसपास देखना है, तो root three divided by two ये हो गया पॉइंट एट सिक्स, मतलब ये भी मैच नहीं हो रहा है। अब एक बार लास्ट वाले को चेक करते हैं ये कितना आ रहा है, तो ये हो जाएगा five divided by four root three, तो ये आ जाएगा हमारे पास पॉइंट सेवन टू वन, मतलब ये एग्जैक्ट मैच हो रहा है, रैंडम मैंने चेक किया था, मतलब डी ही फिर हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो जब भी ऐसे इक्विलिब्रियम वाले क्वेश्चन आते हैं, एक तो न्यूट्रल बोला है तो मेटासेंट्रिक हाइट जीरो, स्टेबल बोला है तो mg ग्रेटर देन जीरो, और अनस्टेबल बोला है तो mg less than equal to zero. दूसरा यहां पर वेट और बाइंड फोर्स को इक्वेट करना, ये दो कंडीशन हमें लगानी होती है, ठीक है। तो ये पूरी अप्रोच मैंने आपको यहां समझा दी है। अगला है a ship has a metacentric height of 0.9 metre, मतलब जीएम की वैल्यू कितनी है, एमजी की वैल्यू कितनी है, एमजी लिखते हैं वैसे, तो ये है हमारे पास मेटासेंट्रिक हाइट को एम से जी की तरफ नापते हैं, तो एमजी नॉट जीएम। और इसका पीरियड ऑफ रोलिंग मतलब टाइम पीरियड जो है वो है 20 सेकंड, ये भी एसआई यूनिट में दिया है। तो रिलेवेंट रेडियस ऑफ गायरेशन क्या होगी, इसका फॉर्मूला होता है 2 pi under root R square के अपॉन में जी इंटू जी एम।
हमें रेडियस ऑफ गायरेशन पूछा हुआ है, तो यहाँ पे हम टाइम पीरियड रख देंगे 20 सेकंड, स्क्वायर कर देंगे तो 20 का स्क्वायर, इसका भी स्क्वायर होगा तो टू टू ज़ा फोर इंटू पाई का स्क्वायर, जी हो जाएगा 9.81 और जीएम आ जाएगा 0.90 is equal to R square. इसको एक बार सॉल्व कर लेते हैं कितना आ रहा है ये, तो 20 का square into 9.81 into 0.9 divided by 4 into pi square, ये आंसर आ गया। इसका अंडर रूट कर देंगे तो ये आ जाएगा 9.45, मतलब रेडियस ऑफ गायरेशन आ गया 9.45 मीटर। रेडियस है तो यूनिट तो मीटर ही होगी। ऑप्शन देखते हैं, 9.5 एक मैच हो रहा है, C answer, so C will be the correct answer. ठीक है, और ये भी ध्यान रखना है टाइम पीरियड और स्टेबिलिटी। टाइम पीरियड जो होगा वो जितना ज्यादा होगा उतना आपका कंफर्ट ज्यादा मिलेगा पैसेंजर को। ठीक है, और वहीं पर जो टाइम पीरियड है वो मेटासेंट्रिक हाइट के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, और साथ में जो टाइम पीरियड है वो स्टेबिलिटी के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। जितना कम टाइम लगेगा उतनी स्टेबिलिटी ज्यादा होगी। तो ये तीन रिलेशन आपको ध्यान रखने हैं। नेक्स्ट आते हैं, A hydraulic press has a ram of 300 mm diameter and a plunger of 45 mm. Ram मतलब जिसको उठाया जाता है। ये एक हाइड्रोलिक लिफ्ट है और इसमें एक पूरा फ्लूइड है। यहां पर हमारे पास है प्लंजर, तो प्लंजर का डायामीटर है 45 mm। वहीं पर इसका जो डायामीटर है रैम का, ये रैम है, तो रैम का जो डायामीटर है वो है 300 mm। क्वेश्चन ये है कि अगर फोर्स हम अप्लाई करते हैं प्लंजर पे 50 न्यूटन का, यहां 50 न्यूटन का फोर्स अप्लाई करा, तो यहां पे कितना वेट हम इससे लिफ्ट कर पाएंगे। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये क्वेश्चन में ये पास्कल लॉ पर बेस्ड है और दो पॉइंट पर जो प्रेशर होता है सेम लेवल पे वो सेम होता है। तो पी ए बराबर पी बी हो गया हॉरिजॉन्टल लेवल में। यहां का जो प्रेशर है ये निकालना है हमें, तो ये होगा डब्ल्यू के अपॉन में pi by four into three hundred का स्क्वायर, और ये होगा fifty into pi by four into forty five का स्क्वायर। इसको सॉल्व करेंगे, ये इससे कैंसिल हो गया। यहां पर हम 45 अपॉन 300 का स्क्वायर कर देंगे और इनटू में 50 का मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास वेट निकल के आ जाएगा।
उससे अगर हम डिवाइड करना चाहें 15 से तो ये 15 थ्री जा, ये 15 टू जा 20, तीन बाय बीस का होल स्क्वायर और 50 का मल्टीप्लाई कर दें। जब उसको सॉल्व करेंगे तो फाइनल आंसर आएगा ट्रिपल टू थ्री न्यूटन। उसको सॉल्व आप कर सकते हैं, तरीका मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। अच्छा, ये मैंने थोड़ा सा यहाँ पे गलत लिख दिया, हमें वेट निकालना है, वेट निकालना है तो वो उधर जाएगा, तो वेट बराबर होगा 50 इंटू थ्री हंड्रेड अपॉन 45 का होल स्क्वायर, ठीक है। तो वो ट्वेंटी बाय थ्री होगा, नॉट थ्री बाय ट्वेंटी। आगे बढ़ेंगे, match list with list two and select the correct answer using the code. Streamline किससे संबंधित है? Tracing of motion of any one fluid particle, tracing of motion of different fluid particle, identification of location of number of fluid particle, orthogonal to streak line and location of equal piezometric head. ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे जिसमें आपको समझ ही नहीं आ रहा है, आप कंफ्यूज हैं, तो आप एक ऑप्शन पे स्टिक मत रहे, दूसरे को जो ज्यादा मैच आपको लग रहा है, ज्यादा करीब है, उसमें आप ढूंढे। तो देखो पाथ लाइन का मतलब पता है, इसमें हम प-, एक पर्टिकुलर पार्टिकल के रास्ते को बनाते हैं, उससे जो लाइन बनती है, जो tracing of motion of any one fluid particle, मतलब ये कंफर्म है सी वन से मैच होगा। अब सी वन से मतलब ये मैच हो रहा है और ये मैच हो रहा है, मतलब ये ऑप्शन और ये तो खत्म हो जाता है। अगला इक्वी पोटेंशियल लाइन जो है वो इक्वल पीजोमेट्रिक हाइट से संबंधित है, ये कंफर्म्ड है और कोई ऑप्शन इसका नहीं हो रहा है, मतलब डी फाइव से मैच है, तो ये डी फाइव से मैच है, मतलब कंफर्म है, फिर डी आंसर होगा। मतलब स्ट्रीम <coughs> लाइन का होगा 2, tracing of motion of different fluid particle, और स्ट्रिक लाइन का होगा स्ट्रिक लाइन लोकेशन से संबंधित है, मतलब बी का यहां पे क्या बनेगा 3, इसलिए 2315 will be the correct. Streak line के ऑर्थोगोनल कुछ नहीं होता है। Next is the stream function for a two dimensional flow is given by psi, हमें दे रखा है टू एक्स वाई और वेलोसिटी हमें निकालनी टू कॉमा टू। तो देखो हम जानते हैं del psi by del x करें तो हमें v मिलेगा, और साई का फंक्शन ये है टू एक्स वाई, इसका पार्शियल डिफरेंशिएशन x के रिस्पेक्ट में टू वाई आएगा, मतलब टू वाई हो जाएगा v। y कितना दे रखा है टू कॉमा टू, तो y x है टू और y है टू, तो ये हो जाएगा टू टू ज़ा फोर मीटर पर सेकंड बराबर v। वहीं पर del psi by del y निकालें तो वो बनेगा u माइनस का, तो del psi by del y की वैल्यू जो आएगी वो आएगी माइनस का two x, minus two x बराबर u, तो ये आ जाएगा माइनस का फोर यू, है ना, माइनस फोर मीटर पर सेकंड। और अगर वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड पता करना है तो under root u square plus v square plus w होता है, डब्ल्यू तो है नहीं, तो 4 का स्क्वायर और 4 का स्क्वायर तो देखा फोर रूट टू, और फोर रूट टू देखें तो सबसे पहले ऑप्शन है A answer four root two, so correct answer is A. The flow of water in a wash hand basin when it is being emptied through a central opening, मतलब एक हमारे पास वॉश बेसिन है, वॉश बेसिन जो है उसमें एक सेंट्रल होल है, तो ये हमारे पास हो गया ऐसा वॉश बेसिन हो गया, और यहां पर ये सेंट्रल होल हो गया। तो इसमें जो ये फ्लूइड बाहर जा रहा है इसका फ्लो कैसा होगा, free vortex, forced vortex, rotational vortex या रंकाइन वोर्टेक्स। तो ध्यान रखना है रंकाइन वोर्टेक्स जो होता है वो रियल वोर्टेक्स होता है, जो फ्री और फोर्स्ड दोनों का कॉम्बिनेशन हो, और रियल में सारे ही फ्लूइड आपके फ्री प्लस फोर्स का कॉम्बिनेशन होते हैं, कोई भी कंप्लीटली फ्री या कंप्लीटली फोर्स नहीं होता, इसे एक आइडियल कॉन्सेप्ट है। पर वॉश बेसिन में कोई एक्सटर्नल एनर्जी सोर्स है क्या? नहीं। जब एक्सटर्नल एनर्जी जो है वो जीरो हो, इसका मतलब अपने आप वोर्टेक्स फ्लो हो रहा है, ये हमेशा फ्री वोर्टेक्स का एग्जाम्पल होता है, और फ्री वोर्टेक्स को ई रोटेशनल वोर्टेक्स भी कहा जाता है। वहीं पे फोर्स्ड वोर्टेक्स को हम रोटेशनल वोर्टेक्स बोलते हैं। तो इसमें सही आंसर क्या हो जाएगा, फ्री वोर्टेक्स। रोटेशनल वोर्टेक्स जो होते हैं, जितने भी फोर्स्ड वोर्टेक्स है जो मेन मेड होते हैं, जिनमें एक्सटर्नल एनर्जी दी जाती है, वो सब फोर्स्ड होते हैं, और वो रोटेशनल, जैसे वॉशिंग मशीन में जो फ्लो होगा, मिक्सर ग्राइंडर में जो होगा, वो फोर्स्ड या रोटेशनल होगा। अगला है in a fluid flow the line of constant piezometric head. देखो पीजोमेट्रिक हेड का मतलब क्या होता है, टोटल हेड तो आप जानते हैं pressure plus kinetic plus datum बराबर टोटल हेड, ठीक है। अब बोला है कि अगर कोई लाइन है जिसमें कांस्टेंट पीजोमेट्रिक हेड तो passes through the two points which है वो सेम क्या होगा। जैसे मान लो कोई पीजोमेट्रिक हेड लाइन है जिसको हम हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन भी बोलते हैं, जहां पे पीजोमेट्रिक हेड सेम है, तो उसके दो पॉइंट पर क्या चीज सेम होगी। तो इसमें आप समझना, अगर हम बात करें टोटल हेड जो है वो हमारा कांस्टेंट है, है ना, तो जो पीजोमेट्रिक हेड है वो क्या होता है, प्रेशर प्लस डेटम का सम, प्रेशर और डेटम का सम। अब टोटल हेड कांस्टेंट है, हमने मान लिया हंड्रेड से, मान लिया हमने हंड्रेड। अब दो पॉइंट पर इन दोनों का सम पीजोमेट्रिक है, पीजोमेट्रिक हेड का जो सम है ये हम मान लेते हैं दोनों का जो सम आ रहा है वो आ रहा है एट्टी। तो अगर एट्टी प्लस काइनेटिक बराबर हंड्रेड है और दोनों पॉइंट पे टोटल एनर्जी क्या रहनी है, हंड्रेड रहनी है, ये टोटल हो गई। अच्छा, पीजोमेट्रिक हेड जो है वो दोनों का प्रेशर प्लस डेटम का सम कितना हो गया, एट्टी हमने मान लिया। तो दोनों में जब डिफरेंस लेंगे, काइनेटिक एनर्जी निकालें तो वो इस पर भी ट्वेंटी, इस पर भी ट्वेंटी, मतलब जो सेम पीजोमेट्रिक हेड की जो लाइंस होती हैं जिनको हम हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन बोलते हैं या इक्वी पोटेंशियल लाइन भी इन्हें कहा जाता है। क्या बोलते हैं, इक्वी पोटेंशियल लाइन, और इन्हें वेलोसिटी पोटेंशियल लाइन भी कहा जाता है। तो इसलिए इनका नाम ऐसा पड़ा क्योंकि ये वो जो लाइन है जो इक्वल पीजोमेट्रिक हेड के पॉइंट से पास होती हैं, और चूँकि यहाँ पर ये हमेशा ई रोटेशनल फ्लो के लिए डिफाइंड है, रोटेशनल में नहीं, तो ई रोटेशनल फ्लो में एनर्जी का लॉस तो हो नहीं रहा है, तो टोटल एनर्जी हम कांस्टेंट मान सकते हैं। अब दो पॉइंट पे चूँकि पीजोमेट्रिक हेड सेम है तो वेलोसिटी भी सेम आएगी, इसलिए इसका सही आंसर होगा have same velocity. Velocity potential is a different term, velocity same होगी, प्रेशर सेम नहीं होगा, एलिवेशन सेम नहीं होगा, वो अलग-अलग हो सकते हैं, बट प्रेशर डेटम का सम कांस्टेंट होगा। आगे बढ़ेंगे, गिवन फाई बराबर three x y and psi बराबर three by two y square minus x square, the discharge passing between the stream line through this point. देखो डिस्चार्ज जो होता है पर मीटर विड्थ, वो हमें दो स्ट्रीम लाइन का डिफरेंस बताता है। साई की वैल्यू कितनी, three by two y square minus square. एक पॉइंट है ये टू वाला और एक है ये वन वाला। अगर मैं साई टू निकालूं तो साई टू कितना आ रहा है मेरे पास आ रहा है, इसमें रखूँगा तो three by two y square मतलब थ्री का स्क्वायर माइनस एक्स का स्क्वायर, थ्री स्क्वायर, ये हो गया जीरो। वहीं पे साई वन निकालूं तो वो हो जाएगा three by two y square मतलब थ्री का स्क्वायर, ये दूसरा वाला पॉइंट, तो थ्री का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर। अब थ्री का स्क्वायर कितना होगा, थ्री का स्क्वायर बनेगा नाइन, नाइन माइनस वन कितना बनेगा एट, और एट तो three by two into eight बनेगा, टू से गया फोर, मतलब ये आंसर आएगा ट्वेल्व यूनिट। तो अब अगर मैं इसमें से psi two minus psi one बोलूं या psi one minus psi two बोलूं, क्योंकि डिस्चार्ज नेगेटिव नहीं हो सकता, तो इसमें ट्वेल्व माइनस जीरो यानी आंसर क्या आ गया ट्वेल्व यूनिट। तो जब भी आपको स्ट्रीम फंक्शन दिया हो उसी से डिस्चार्ज निकलेगा। दो पॉइंट दिए होंगे, पहले वाले को रुक्स में रखना, दूसरे को रखना, वन में से टू को माइनस करना, डिस्चार्ज आ जाएगा और वो पर मीटर विड्थ ही आता है। सही आंसर क्या होगा twelve units. Next is which of the following condition will be satisfied by steady irrotational flow. देखो सबसे पहले बात तो स्टीडी इरोटेशनल फ्लो है, फ्लो है मतलब यहाँ पे कंटिन्यूटी इक्वेशन वैलिड होगी, कंटिन्यूटी इक्वेशन वैलिड होगी। साथ में इरोटेशनल बोल रहा है मतलब कुछ बोलना चाह रहा है कि जो एंगुलर वेलोसिटी होगी वो जीरो होगी। अब हो सकता है वो एक्स वाली हो, वाई वाली हो, जेड वाली हो। जनरली हम जेड वाली मानते हैं क्योंकि एक्स वाई में रोटेशन मानते हैं जब नहीं दिया हो तो। तो ओमेगा जेड की वैल्यू होती है one by two del v upon del x minus del u upon del y बराबर जीरो। और कंटिन्यूटी इक्वेशन है del u by del x plus del v by del y plus del w. तो अभी तो दो की हम टू डी की ही बात करते हैं, बराबर जीरो। अब ऑप्शन देखते हैं, पहला है del u by del x plus del v by del y बराबर जीरो, कंडी ये तो कंफर्म क्योंकि यहाँ पे कंटिन्यूटी इक्वेशन है, कंटिन्यूटी तो वैलिड होगी।
अगला है इरोटेशनल है, तो ये जीरो के बराबर टू उस तरफ गया तो del v by del x minus del u by del y zero, ये भी सही है, ये ओमेगा को जीरो बता रही है, ये कंटिन्यूटी इक्वेशन है, ऐसी कोई इक्वेशन नहीं होती, del u by del y plus del v, ऐसी कोई इक्वेशन नहीं होती है, इसलिए two and three are valid for this. Next is assertion reason है, the following potential function in a 2D flow field represent irrotational flow. हमें फाई दे रखा है और ये इरोटेशनल फ्लो को दर्शा रहा है, ऐसा इसने बोला है। और इस गिवन फंक्शन के लिए del u by del x plus del v by del y बराबर जीरो है, मतलब एक कंटिन्यूटी इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है, ऐसा इसने बोला है। अब इसको चेक कर लेते हैं, हमें फाई दे रखा है तो del phi by del x जो होता है वो यू के बराबर होता है। जरा एक बार निकालते हैं फाई का एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन, तो ये आ जाएगा माइनस का टू टू जा फोर एक्स, वाई वाला जीरो, ये यू आ गया। वहीं पर अब हम minus del phi by del y करेंगे तो वो v की वैल्यू आएगी, y वाली velocity, del psi by del y की वैल्यू आएगी माइनस थ्री टू जा सिक्स वाई और माइनस माइनस प्लस, तो ये सिक्स वाई बन जाएगा हमारे पास वेलोसिटी। अब अगर आप यहां पे देखें u आ गया v आ गया, अब अगर मैं del u by del x निकालूं, फिर से u को डिफरेंशिएट करूं x के रिस्पेक्ट में, तो आंसर क्या आएगा माइनस फोर, और del v upon del y करूं तो कितना आएगा सिक्स। अब जरा दोनों को जोड़ो तो क्या छह में से चार को माइनस करूंगा तो छह में से चार को माइनस करूंगा तो ये तो आंसर कितना आएगा दो आएगा, जीरो आएगा क्या नहीं आएगा, मतलब ये रीजन तो गलत है, रीजन गलत है। A and R are true, A and R are true, A true R false, एक ही ऑप्शन दिख रहा है कि ए ट्रू है आर फॉल्स है, चेक करने की भी जरूरत नहीं। फिर भी एक बार चेक कर लेते हैं कि ये 2D flow field irrotational को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो ओमेगा निकाल लेते हैं। ओमेगा का फॉर्मूला होता है यहां पर one by two del v upon del x minus del u upon del y बराबर जीरो। अब जरा इसी का आप del v upon del x निकालो तो ये y का फंक्शन है तो x के रिस्पेक्ट में कितना होगा जीरो, और ऐसे ही u का del u upon del y निकालें तो वो x का फंक्शन है तो ये जीरो होगा, मतलब जीरो माइनस जीरो ऑब्वियस सी बात है ओमेगा यहां पर कितना आ गया जीरो आ गया, मतलब इरोटेशनल है ये तो कंफर्म है, मतलब ये स्टेटमेंट है ट्रू और ये स्टेटमेंट है फॉल्स, इसलिए सही आंसर होगा A is true but R is false. Next is फॉर स्ट्रीम फंक्शन साई बराबर three x square minus y cube, the magnitude of the velocity at the point two comma one is. Velocity का मैग्नीट्यूड पूछा हुआ है, ऐसा सेम क्वेश्चन कर चुके हैं। पहले आप क्या करोगे, साई का वाई के रिस्पेक्ट में करेंगे माइनस का तो यू आ जाएगा। पॉइंट टू कॉमा वन दे रखा है, पॉइंट क्या दे रखा है हमें टू कॉमा वन, तो जो हमारे पास साई दे रखा है, साई का एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे तो वी आता है, एक्स के रिस्पेक्ट में थ्री टू ज़ा सिक्स एक्स, और एक्स की वैल्यू कितनी दी है टू, तो ये हो गया सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व यूनिट, तो ये आ गया हमारे पास वी ट्वेल्व यूनिट। वहीं पर यू क्या होता है, minus del psi by del y, और वाई के रिस्पेक्ट में करेंगे तो माइनस थ्री वाई स्क्वायर और एक और माइनस है तो थ्री वाई स्क्वायर बन जाएगा। वाई की वैल्यू है वन जो कि पॉइंट टू कॉमा वन, तो हो गया थ्री, थ्री यूनिट। अब वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड निकालना है तो अंडर रूट थ्री का स्क्वायर और बारह का स्क्वायर, ये होता है twelve point three seven metre per second. तो सही आंसर आ गया ए आंसर। सेम ऐसा क्वेश्चन पहले कर चुके हैं, अप्रोच मैंने आपको बता दी। अगला स्ट्रीम फंक्शन दे रखा है, मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी बतानी टू कॉमा वन पे, ये तो सेम वही क्वेश्चन है जो भी हमने देखा है ना। अगला है टू डायमेंशनल फ्लो है जिसके वेलोसिटी कंपोनेंट है यू टू एक्स और वी माइनस टू वाई। डिस्चार्ज बताना है, ये बहुत अच्छी क्वालिटी क्वेश्चन है, ध्यान रखना। ये क्वेश्चन कई, अगर आपने इसको नहीं समझा है तो आप इसको नहीं कर पाएंगे एग्जाम में। इसमें उल्टा दिया है, अगर हमें साई दिया हो और डिस्चार्ज निकालना तो वो हम जानते हैं, दो पॉइंट दे रखे रहेंगे, साई टू निकालेंगे, साई वन एक्स और वाई की वैल्यू रख के साई वन में से साई टू को माइनस करेंगे, डिस्चार्ज आ जाएगा। या उल्टा है, वेलोसिटी दिया हुआ है, पॉइंट दे रखे हैं, हमें डिस्चार्ज बताना है, तो डिस्चार्ज जो हमें निकालना है वो तो psi one minus psi two से ही निकलेगा, ये कंफर्म है। अब साई वन पहले साई बनाना पड़ेगा, तो डेल यू मतलब हम ये बोल सकते हैं del psi by del x जो होता है वो वी होता है, और वहीं पर del psi by del y जो होता है माइनस का वो यू होता है। अब यहां से अगर हम देखें तो पहली कंडीशन क्या बनी, del psi by del x कितना आ गया, v कितना है माइनस टू वाई, ठीक है। इसका इंटीग्रेशन करेंगे अगर दोनों तरफ तो हमारे पास हमें साई निकालना है, तो साई की वैल्यू आ जाएगी माइनस का, एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे तो माइनस का two x y, two y तो कांस्टेंट है और एक्स का इंटीग्रेशन एक्स हो जाएगा, वन का इंटीग्रेशन एक्स हो जाएगा क्योंकि एक्स के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, plus constant of integration c. वहीं पर इसमें अगर हम करेंगे तो ये हमारा पास बनेगा u की minus del psi upon del y, और u की वैल्यू कितनी है टू एक्स। अब ये उधर जाएगा, इंटीग्रेशन करेंगे y के रिस्पेक्ट में टू एक्स से कांस्टेंट, तो ये हमारे पास बनेगा यहां पर साई बराबर माइनस का two x y plus c, ठीक है, तो एक minus two x y plus c और ये तो ये हमारे पास टर्म बन गई साई की, दोनों इक्वेशन सेम है। अब एक बार इसमें रखेंगे वन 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 रखो तो ये आ जाएगा माइनस का two into one into one plus c, मतलब माइनस टू प्लस सी। दूसरा साई टू रखेंगे, उसी दोनों इक्वेशन सेम है, अब टू टू रखेंगे तो minus two into two into two plus c, तो वो आ गया माइनस का एट प्लस सी। अब अगर हम साई वन में से साई टू को माइनस कर दें तो माइनस टू प्लस सी, और फिर अब माइनस करेंगे तो माइनस माइनस प्लस बन जाएगा एट और सी हो जाएगा माइनस। इसको जब इससे कैंसिल करेंगे सी कैंसिल और एट से टू गया तो आंसर आएगा six. Six unit will be the discharge. Discharge कितना हो जाएगा सिक्स यूनिट, क्योंकि एट में से टू गया। सिक्स ऑप्शन में है, बिल्कुल है, D answer six unit. Next question पे आते हैं। अगला है हमारे पास, consider the following parameter related to fluid flow, which of this parameter exist both in rotational and irrotational. ऐसे कौन से पैरामीटर इन तीन में से जो रोटेशनल इरोटेशनल दोनों में आएंगे? देखो स्ट्रीम फंक्शन तो आपके फ्लो को बताता है, जब जब फ्लो होगा ये होगा, चाहे रोटेशनल हो चाहे इरोटेशनल, फ्लो तो है ही, तो ये तो एग्जिस्ट करेगा, थ्री ऑप्शन। वेलोसिटी भी होगी फ्लो की, वेलोसिटी पोटेंशियल फंक्शन यानी फाई सिर्फ एग्जिस्ट करता है for irrotational flow, rotational flow में ये एग्जिस्ट नहीं करता है, इसलिए ये हर बार नहीं आएगा, but one in three C will be the correct answer. आगे बढ़ेंगे, if a stream function psi बराबर this, what is the magnitude of the velocity at point two two. Same ऐसा क्वेश्चन कर चुके हैं, पहले हमारे पास साई दे रखा है, v निकालेंगे del psi by del y x से, ठीक है, v कितना आ गया del psi by del x six x, two comma two दे रखा है तो सिक्स टू ट्वेल्व हो गया, u निकालेंगे minus del psi by del y three y square हो गया, y की वेलोसिटी वैल्यू है टू, तो टू का स्क्वायर फोर थ्री ट्वेल्व, ये आ गया ट्वेल्व, तो अंडर रूट ट्वेल्व का स्क्वायर प्लस ट्वेल्व का स्क्वायर सिक्सटीन पॉइंट नाइन सेवन, यानी आंसर क्या आएगा सेवनटीन मीटर पर सेकेंड। तो ये था बच्चों हमारा यहाँ पे सेकंड सेशन, जिसके अंदर हमने काइनेमेटिक्स और डायनामिक्स से कुछ क्वेश्चंस यहाँ पर देखे, कुछ क्वेश्चंस हमारे प्रॉपर्टीज से भी थे, स्टैटिक्स से। अब मिलेंगे हम नेक्स्ट सेशन में, जहां पर हम लेक्चर नंबर थर्ड के अंदर डिस्कस करेंगे आगे के टॉपिक्स पर प्रैक्टिस क्वेश्चंस। ठीक, अगर आपको लेक्चर अच्छे लग रहे हो, सेशन अच्छे लग रहे हैं, तो आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और इस सेशन का Pdf आपको AEC plus app and YT discussion channel पे मिलेगा। इस टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन करें, पब्लिक चैनल है, आपको लिंक इजीली मिल जाएगी। नहीं मिले तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी इस टेलीग्राम चैनल के लिंक है, वहां से आपको क्लासेस के रेगुलर अपडेट्स भी मिलते रहेंगे और साथ में ये Pdf भी वहीं पर आपको मिल जाएगा। मिलते हैं अगले सेशन में, till then good bye and take care.